Hello everyone, welcome to our channel extra learning. आज इस वीडियो में हम लोग क्लास 4 के gk की book the world around me का पेज नंबर 11 करेंगे। लेसन का नाम है एनिमल वर्ल्ड। तो आइए करते हैं question first, the slowest moving reptile. Reptile यानी रेंग के चलने वाला जंतु। सबसे धीरे रेंग के चलने वाला जंतु कौन सा है? इसका आंसर होगा टॉर्टोइज यानी कछुआ।
कछुआ सबसे धीरे चलने वाला रेप्टाइल एनिमल है। इसकी स्पीड एक घंटे में 0.2 से 0.5 किलोमीटर है। कछुए के बारे में बता दूं कि जो कछुआ फीमेल होती है, मादा होती है, वो एक बार में नॉर्मली 1 से 30 अंडे देती है। मिट्टी खोदकर ये गड्ढे में अंडे देते हैं और उसके बाद गड्ढे को मिट्टी और बालू से ढक देते हैं। अंडे से बच्चे निकलने का समय नॉर्मली 60 से 120 डेज होता है, यानी कि 60 दिन से 120 दिनों में अंडे से बच्चे निकल जाते हैं। मारवाड़ी भाषा में कछुए को काचबा कहा जाता है। इसके 4 लेग्स होते हैं और सारे लेग्स वेब्ड यानी कि झिल्लीदार, जाल युक्त होते हैं।
क्वेश्चन 2, ये जो जानवर है वो बांध बनाता है लकड़ी और मिट्टी का इस्तेमाल करके छोटे छोटे नदियों में। इस जानवर का नाम क्या है? बीवर यानी उदबिलाव।
इसकी पूंछ सपाट होती है, फ्लैट होती है। ये वनीला के स्मेल के जैसे गू को सेक्रीट करते हैं, जो नेचुरल फ्लेवरिंग यानी कि प्राकृतिक स्वाद के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। यंग उदबिलाव यानी कि युवा उदबिलाव अपने प्यार की तलाश में डैम का कंस्ट्रक्शन करते हैं। बीवर्स पेड़ों को चबाते हैं और इनके दांत का कलर ऑरेंज होता है।
Question third, a dangerous fish. एक खतरनाक मछली कौन सी है? इसका आंसर होगा इलेक्ट्रिक ईल यानी विद्युत ईल।
ये सर्पाकार यानी स्नेक के आकार की मछली होती है, जिसे छूने से विद्युत के जैसा आघात पहुंचता है।
Question fourth, the largest bird यानी सबसे बड़ी पक्षी कौन सी है? इसका आंसर होगा ऑस्ट्रिच यानी शुतुरमुर्ग।
ये वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट बर्ड है, लेकिन अपने वजन के कारण ये उड़ नहीं पाते हैं। अगर इन्हें शेर, चीता, तेंदुआ जैसे शिकारी जानवर घेर लेते हैं तो ये बहुत फोर्सफुली अपने पैरों से किक मारते हैं, जो इतना पावरफुल होता है कि उन जानवरों को मारने के लिए काफ़ी होता है।
Question number fifth, largest sea animal यानी सबसे बड़ा समुद्री जंतु कौन सा है? इसका आंसर होगा
ब्लू व्हेल यानी नीली व्हेल। ये लगभग 30 मीटर लंबे होते हैं और इनकी वजन 1,30,000 किलो होती है। नॉर्मल भाषा में कहें तो 3 बसों से लंबे होते हैं ये। इनकी जीभ का वजन एक हाथी जितना होता है और इनके बच्चे 8 मीटर लंबे और 4000 किलो के होते हैं।
Question sixth, a flock of these birds flies in V formation. इस पक्षी के झुंड को जब हम आकाश में उड़ते हुए देखेंगे तो ये वी बनाते हैं। ऐसा लगता है कि ये we letter बना करके उड़ रहे हैं। इस पक्षी का नाम है डक यानी बत्तख। Question seventh, the fastest flying bird. सबसे तेजी से उड़ने वाले पक्षी का नाम क्या है? इसका आंसर होगा पेरेग्राइन फाल्कन यानी घुमंतु बाज। Question number 8, the largest sea bird that can fly long distance. सबसे बड़े समुद्री पक्षी का नाम बताइए जो बहुत दूर की दूरी तय करती है। इसका आंसर होगा अल्बाट्रॉस।
अल्बाट्रॉस एक दिन में 500 मील यानी 800 किलोमीटर उड़ सकते हैं। ये पक्षी अपने पंख को बिना फड़फड़ाए 130 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से उड़ सकते हैं। अल्बाट्रॉस सालों तक समुद्र के ऊपर उड़ते रहते हैं अपने पाँव को जमीन पर रखे बिना। Question number 9, these creatures are called builders. In creatures को बिल्डर्स कहा जाता है। इसका आंसर होगा कोरल्स यानी भृतियां या मूंगे। कोरल्स अर्थ पे सबसे धीरे ग्रो करने वाले, सबसे धीरे बढ़ने वाले क्रिएचर्स हैं। एक साल में ये केवल 1 सेंटीमीटर ही ग्रो करते हैं और टेम्परेचर सर्टेन लिमिट के ऊपर जाने पर ये तुरंत मर भी जाते हैं। कोरल्स को नॉन लिविंग समझना गलत है, ये लिविंग एनिमल्स होते हैं। ये समुद्री जंतुओं की हड्डियों से बने होते हैं। इनका इस्तेमाल गहने बनाने में भी किया जाता है। कोरल रीफ्स समुद्र के अंदर के चट्टान हैं जो कोरल्स के द्वारा छोड़े गए कैल्शियम कार्बोनेट से बनते हैं। पूरे वर्ल्ड का लार्जेस्ट कोरल रीफ है the great barrier reef. ये ऑस्ट्रेलिया में है। ये 7 वंडर्स ऑफ the world में से एक है।
अब है question number 10, the fish which goes to the Pacific to lay eggs. वो कौन सी मछली है जो अंडे देने के लिए पैसिफिक ओशियन तक चली जाती है?
इसका आंसर होगा
स्टोन फिश यानी पत्थर की मछली। एक्चुअली में ये मछली पत्थर की नहीं होती है, पत्थर के जैसा दिखाई देती है। इस मछली का जहर विश्व के सारे जहर में से सबसे ज़्यादा खतरनाक होता है और ये इंसानों के लिए जानलेवा होता है।
अब है question number 11, the insects which destroy furniture. वो कौन से कीड़े मकोड़े हैं जो फर्नीचर्स को खराब कर देते हैं? फर्नीचर्स यानी लकड़ी की बनी कुर्सियाँ, टेबल, अलमीराज एटसेट्रा।
इसका आंसर होगा
टर्माइट्स यानी दीमक। गर्मी के मौसम में ये ज़्यादा एक्टिव होते हैं क्योंकि इस समय ये ठंड के मौसम के लिए फूड स्टोर करते हैं। Question number 12, the insects which destroy crops. वो कौन से कीड़े मकोड़े हैं जो फसलों को खराब कर देते हैं, नष्ट कर देते हैं? इसका आंसर होगा
लोकस्ट्स यानी टिड्डी। एक टिड्डी एक दिन में अपने खुद के वजन जितना पौधा खा लेता है। अब है last question, question number 13, the insects which have ears near their knees. वो कौन से कीड़े मकोड़े हैं जिनका कान उनके घुटनों के पास होता है? इसका आंसर होगा ग्रास हॉपर। ग्रास हॉपर का मतलब भी टिड्डी ही होता है। ग्रास हॉपर और लोकस्ट दोनों बहुत हद तक एक जैसे ही दिखते हैं। इन दोनों में क्या डिफरेंस है ये आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। यहाँ पे हमारा ये चैप्टर एंड होता है और हमारा ये वीडियो भी। If you like this video please do subscribe our channel now.